दोस्तों एक समय ऐसा था जब अक्षियकुमार और प्रेंका चोपडा का लव आफियर खूब सुर्खियों में बना रहा लेकिन कुछ समय बाद ही इन दोनों के रास्ते अलग लग हो गए और आज कई सालों बाद अक्षियकुमार और प्रेंका चोपडा एक बार फिर सुर्खियों में बने हैं लेकिन इस बार इनकी सुर्खियों में आने की वज़य प्यार नहीं बलकि इनकी दुश्मनी बताई जारा की है जी हां दोस्तों सुनने में आ रहा है कि अक्षियकुमार प्रेंका चोपडा से काफी ज़ादा नाराज है और उनकी ये नाराजगी एक इंटर्व्यू में देखने को मिली तो आए दोस्तों जानते हैं क्या वज़य है इनकी नाराजगी की अगर आप ये सभी बाते जानना चाहते हैं तो हमारे वीडियो के एंड तक बने रहे हैं और साथ ही अक्षयकुमार और प्रेंका चोपडा के शानतर अभिने के लिए आप हमारे वीडियो को तो like करी दीजिए दोस्तो कुछ दिनों पहले अक्षा कुमार की फिल्म मंगल का ट्रेलर रिलीज हुआ था और इस मौके पर अक्षा कुमार मीडिया को इंटर्व्यू देते वे नजर आए तो वहीं उनसे प्रियंका को लेकर भी सवाल पूछे गए हम आपको बता दें कि कुछ दिनों पहले प्रियंका चोपडा ने असम में आई बार को लेकर ट्वीटर पर अपना दुख जिताया था और जब इस बारे में अक्षा कुमार से पूछा गया तो उन्होंने कहा इस तरह दुख जताने से अच्छा है कि आप वहाँ पर कुछ पैसे डॉनेट कर दें ताकि उनका कुछ भला हो सके यही नई अक्षा कुमार प्रिंका चोपडा से इसलिए भी खफा है क्योंकि जब से प्रिंका चोपडा हॉलिवुड में गई है तब से प्रिंका चोपडा बॉलिवुड को नीचे दिखाने का कोई मौका नहीं छोड़ती अब ऐसे में हर गोई उनसे काफी नाराज है हम आपको बता देए सल्मान खान अक्षा कुमार के काफी अच्छे दोस्त है जब प्रियंका चोपड़ा ने फिल्म भारत को ठुकराया था तब इस बात का सबसे ज्यादा बुरा अक्षा कुमार को ही पड़ा था उनका ये घुसा फिल्म मंगल मेशन के दोरान निकल कर सामने आ है जहां उन्होंने अपना घुसा जाहिर कर दिया और अब अक्षा कुमार को देख कर ये बिल्कुल भी नहीं लगता कि ये दोनों कभी एक दूसरे से प्यार भी किया करते थे तो दोस्तों आपको क्या लगता है? क्या वागई प्रियंका चोपडरा हॉलिवर्ड में काम करने के बाद काफी जाधा बदल चुकी है या नहीं? अब हमें कॉमेंट बक्स में कॉमेंट करके बताईए ना और बॉलिवर्ट से जुड़े और वे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा